आपका स्वागत है अगर आपको हमाई रेसिपी अच्छी लगेते लाइक करिए चैनल को सब्सक्राइब करिए बेल आइकन को दबाना बिल्कुल मत भूलिए ताकि हमारे वीडियो क्यारने वाली नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल सकी आज हम मटर पनीर की रेसिपी आपकी स सब्सक्राइब नमक लिया है साथी के अनुसार अधा चमच हल्दी पाउडर एक चमच लाल मिर्ची पाउडर ये कस्मीरी लाल मिर्ची पाउडर 300 ग्रम पनीर और ये चार हमने टमाटर काट लिए हैं थोड़ी से दाही और ये मटर धनिया पाउडर लेसन और प्याज तरफ देंगे मारा थोड़ा से पीजूनँ हो गया हम इसे ज्यादा गर्म नहीं करेंगे इस पिल्टे टुप्डे इस तो पोर्टैश के टुप्रें के ऊच्ट्किन है और इसा थोड़ा से आफ़ा पाउडर से देगैने कि मारे सारे पनीर टुप्रें सब्सक्राइब हो ग तल गया है चाल इसको बंद कर देंगे तर प्रिशित काल देंगे निर्णे कट्वरी पर निकाल के रख लिया इसको इसको इडोर मत्र को तलने के वाद थोड़ा स्टेल बची गया थो अबस्टेल इसके और अरएट करें तेर हमारा गरम हो गया इसमे डालेंगे जीरा और डाल देंगे प्याजों लेस्टों और इसे पोड़ा से कलक्षेल हो गया है अब यहीं पिडा देंगे हम तमाटर पैसे ही भूल देंगे प्यास तामाटर सोचा चला दिया शेकिवा देंगे और घेस की पैसर देंगे तो कर देंगे और चिख निठेब आपानले और फीक ही यשट होने के लिए घैसे ही पैन रचिय हैं और लेज़ डाल देगए कर दाने के भावडर जल्दी पावडर और यह लाद मिर्च को पावडर गार मिर्च छमच दिया है कि अधिक होती है अधा चमच गरम मसाला गरम में नहीं दिखा पाई थी अधिक सुन प्याज और ट्रमाटर को पीज करके रखें दालेंगे और इसे पखा लेगे इसे के हमारा मसाला पक चुका है अब इसमे दाने के तही दावते समय के इसको बिल्ग मती रखना है यह तही को में इसे स्टेट दिया है दालेंगे और इसे परावर से मिला देंगे दही को प्टालती समय हमें साथ जैस को मती ही रखना दही अप्सिनल है अगर आपको पसंद है तो दही डालिए नहीं पसंद स्क्रिप कर सकती है लेकिन दही से इसके स्वात बहुत अच्छा आता है और बढ़िया मसाला क्रीमी क्रीमी हो जाता है अच्छा मसाला योटो कि बढ़िया है तुछाइब लेक चलाशे से करें दानेगे जानाय करेंगे रीदैस ऐंचे पनी तुछाइब दगी घर से 4 मेरे पानी और अट करेंगे वर्ज बढ़े गिना दानाय करितीघ भाद्सिता कान मसाल का नयों बभी दी नहीं शाघ APIs今天 दानि हादे पारी में हमारे अच्छी उबाल आ गई है अब इसमें मटर टाल देंगे अब फोड़ी देर मटर को पखने के लिए छोड़ देंगे इसको देख करके चेक करेंगे अच्छी उबाल आ गई है यह हमारे मटर के शॉक्त हो गई है अच्छी कुश्पु आ रही है अब हम इसमें डालेंगे अपना पनीर के टुप्रे डाल देंगे और इसे बराबस चला अब थीरे करके खोड़ी देर के लिए इसे पखने देंगे ताकि हमारे मटर पनी चेक करेंगे 5-6 मिनट हो गई है यह हमाई सब्सक्राइब करके तयार हो गई है इसे बिल्कु पख गई है अच्छी कुश्पु आ रही है खाने में बहुत तेस्टी लगती है चलिए इसे स गर्व कर दिया है खाने में बहुत ही डिश्टी लगता है आप भी इस रचीपह ए बस ज़रूर ट्राइघ करें तो झाल